तो हेलो दोस्तों, मैं हूं घनश्याम और स्वागत करता हूं आपको हमारे YouTube channel Technical Ghannu में। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने फोटो में इस तरह का frame लगाना चाहते हैं या फिर अलग-अलग तरह का frame लगाना चाहते हैं और फेसबुक इंस्टाग्राम पर अपलोड करना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी बकवास के वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
तो दोस्तों फाइनली मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ चुका हूं। तो सबसे पहले आप लोगों को प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद दोस्तों यहां पर सर्च कर लेना है आप लोगों को three D three D frames effect effect या और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर में आ जाता है three D frames effect versus wallpaper maker, उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा एप्लीकेशन आ जाता है। तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पर ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर में दिख रहा है ये वाला एप्लीकेशन, इसी को इंस्टॉल करना है। तो मैं इंस्टॉल ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो इसके बाद यहाँ से ओपन कर लेना है दोस्तों। और ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ओपन हो रहा है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों को गैलरी पर क्लिक कर देना है दोस्तों। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर में गैलरी या फिर फोटो आप किसी में भी जा करके अपने फोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो तत्काल मैं गैलरी में ही फिर से चला जाता हूँ। और जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को उस फोटो को सेलेक्ट कर लेना है जिस फोटो में आप frame लगाना चाहते हैं। तो फिलहाल मैं इस वाले फोटो में यहाँ पर frame लगाऊंगा। तो दोस्तों इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद इसको थोड़ा ऐसे करके नीचे कर देना है। और नीचे करने के बाद दोस्तों ऊपर में जो सही का ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर एक frame में तो ऑलरेडी लग चुका है, लेकिन यहाँ पर एक ही frame नहीं है दोस्तों, यहाँ पर बहुत सारा frame है। देख लीजिए कुछ इस तरह से, मतलब बहुत सारा frame है दोस्तों। यहाँ पर आप लोग दोनों उंगली से पकड़ करके और फोटो को ऐसे बड़ा छोटा कर करके सारा frame में आप लगा सकते हैं। जो मन चाहे उस frame में लगा करके आप फोटो को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों दोनों उंगली से फोटो को पकड़ना है और छोटा बड़ा करके उसको फिट कर लेना है दोस्तों, जिस भी frame में आप लगाना चाहते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पर बहुत सारा frame है, ऐसा करके देखिए दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा frame है, एक से एक बढ़ करके एक से एक frame है। तो आप किसी भी frame में लगा सकते हैं, सब बहुत ही अच्छा अच्छा frame है इसमें दोस्तों। उसके बाद दोस्तों फिलहाल मैं इसी वाले frame को यहाँ पर रहने देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर ये जो नीचे में सेकेंड वाला ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है। और उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप अपना मन चाहे स्टिकर भी लगा सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर love you, miss you, hug me, love you, इस तरह से दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा स्टिकर है। यहाँ से तितली का भी आप फोटो यहाँ पर लगा सकते हैं। तो तत्काल मैं एक तितली का फोटो लगा करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसको इसको पकड़ करके ऐसे करके छोटा कर देना है। छोटा करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इसको रख देना है। और इसी तरह से दोस्तों इस साइड भी अगर आप लगाना चाहते हो तो फिर से इसको सेलेक्ट कर लीजिए। और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों ये जो ऊपर में इस साइड करने वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक कर दीजिए। और उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इसको फिर से थोड़ा छोटा कर लीजिए। और छोटा थोड़ा छोटा करने के बाद दोस्तों इसको भी यहाँ पर रख दीजिए।
उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर जो थ्री नंबर का ऑप्शन दिख रहा है ए बी सी, उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर भी आप लोगों को बहुत सारा स्टिकर, हैप्पी टाइम इस टाइप से मिल जाएगा, तो आप यहाँ पर कुछ भी लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इफेक्ट मिल जाएगा। आप अगर अपना फ़ोटो का कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपना कलर चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं वही वाला कलर रहने देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर आप अपना फ़ोटो का ब्राइटनेस सब सारा कुछ यहाँ से बढ़ा सकते हैं और तत्काल में। और इसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ से अगर अपना फ़ोटो पर कुछ लिखना चाहते हैं तो यहाँ से लिख भी सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर जो लास्ट में ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर लिखता हूँ मैं Technical Ghannu, Technical Ghannu. और उसके बाद दोस्तों ये जो सेकेंड वाला ऑप्शन दिख रहा है ए का, उस पर क्लिक करके आप अपना फ्रंट को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना जो भी आपका मन होता है उस फ्रंट में लिख सकते हैं। तो तत्काल मैं ये वाला फ्रंट रहने देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो थ्री नंबर में ऑप्शन है उस पर क्लिक करके आप यहाँ से अपना कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस कलर में आप अपने टेक्स्ट को लिखना चाहते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो फोर नंबर में ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देने से आपका ये जो है थ्री डी में बन जाएगा, थ्री डी में आपका टेक्स्ट बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों ये पाँच नंबर ये इसका सही लाइनिंग है और चेंजिंग लाइनिंग है। उसके बाद यहाँ से सही कर देना है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर मेरा Technical Ghannu भी लिखा गया है दोस्तों। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसको छोटा भी हम कर सकते हैं, बड़ा भी कर सकते हैं दोस्तों। तो फाइनली ये बन जाता है। उसके बाद आप लोगों को ये जो ऊपर में ऑप्शन दिख रहा है, ऊपर वाला ये सेव करने वाला का, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा आ जाता है सेवेड टू गैलरी, लेकिन यहाँ पर जब हम अपना गैलरी में जाकर के देखते हैं तो यहाँ पर कोई भी फोटो नहीं आया रहता है दोस्तों। यहाँ पर देख लीजिए कोई भी फोटो यहाँ पर नहीं आया है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को करना क्या है, जिसके बाद आपका गैलरी में आपका फोटो आ जाएगा, तो उसके लिए सिंपली आप लोगों को फिर से वहीं पर चले जाना है। और जाने के बाद दोस्तों आप लोगों को सिंपल यहाँ पर जो मोर का ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है। और उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर कॉपी टू जो यहाँ पर फाइल मैनेजर, मैनेजर का फोटो दिख रहा है आइकन, उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इंटरनल शेयर्ड स्टोरेज पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको अपना किसी भी फाइल में इसको फोटो को पेस्ट कर देना है। तो तत्काल मैं पिक्चर में जाता हूँ और नीचे में यहाँ जो पेस्ट का ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों फिर से हम कट करके बीच से और यहाँ से गैलरी में जब चले जाते हैं तो देखिए यहाँ पर मेरा फ़ोटो ऑलरेडी आ चुका है दोस्तों। इसी तरह से आप अपना किसी भी photo me frame लगा सकते हैं, एक से बढ़कर के एक। तो।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप एक यूट्यूबर हो तो चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा, और अगर आप यूट्यूबर नहीं हो तब पर भी चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं इस चैनल पर यूट्यूब से related new new trick, new tips and new new update के बारे में जानकारी देता ही रहता हूँ और फोटो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग सबके बारे में भी जानकारी देता ही रहता हूँ। तो दोस्तों चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।